हाय फ्रेंड्स, देखिए अगर आप RCB के फैन हैं तो RCB ने कसम खा ली है कि RCB की टीम को सिर्फ और सिर्फ अगर वो आईपीएल 2024 खेल रही है तो वो दसवें नंबर पर आने के लिए खेल रही है, क्योंकि RCB की टीम को ट्रॉफी से कोई मतलब नहीं है, RCB के किसी भी खिलाड़ी को अच्छा प्रदर्शन करने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि RCB के जो खिलाड़ी टीम में खेल रहे हैं उनको सिर्फ आईपीएल पूरा करना है और आईपीएल पूरा करने के बाद उनको जो पेमेंट मिलनी है वो अपनी पेमेंट लेकर अपने घर चले जाएंगे, क्योंकि RCB की टीम जिस तरह का प्रदर्शन लगातार आईपीएल 2024 में करती हुई दिखाई दे रही है, उससे सबसे बड़ी शर्मनाक हार अगर किसी को मिल रही है तो वो RCB की टीम है। RCB की टीम एक ऐसी टीम बन चुकी है जो कि जीत तो छोड़िए, जीत के करीब भी नहीं पहुंच रही है, जीत के आसपास तक नहीं पहुंच रही है। एक सौ छियानवे रन वो बनाते हैं, एक सौ छियानवे रन को बनाने के बाद पंद्रह दशमलव तीन OVER में मुंबई इंडियंस की टीम उस रन चेस को चेस कर लेती है और RCB का हर एक गेंदबाज दस के इकोनॉमी से रन लुटाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने कल MI और RCB के बीच का मुकाबला नहीं देखा है तो RCB और MI के इस मुकाबले में RCB की टीम को एक बार फिर से एक तो होती है हार, एक होती है शर्मनाक हार और एक होती है RCB की स्पेशल हार, जो कि RCB ने स्पेशल हार को एक बार फिर से कबूल कर लिया है। RCB के खिलाड़ियों को खुद मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी प्रमोट कर रहे थे, खुद उनकी तारीफें कर रहे थे, क्योंकि जिस वक्त दिनेश कार्तिक बल्लेबाजी कर रहे थे तो रोहित शर्मा दिनेश कार्तिक से कहते हैं कि खेलते रहो, अपने आप को प्रमोट करते रहो, अपने आप को सुधारते रहो। दिनेश कार्तिक को यहां तक रोहित शर्मा कहते हैं कि तुमको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 खेलना है। हालांकि वह किस्सा बड़ा शानदार था, बड़ा ही मजाकिया टाइप का था, क्योंकि जिस वक्त दिनेश कार्तिक बल्लेबाजी कर रहे थे उसी वक्त ईशान किशन विकेट के पीछे विकेट कीपिंग कर रहे थे और ईशान किशन उस वाक्य को सुनकर हंसने लगते हैं, क्योंकि ईशान किशन सोच रहे होते हैं कि हम युवा है, वो रिटायरमेंट ले चुके हैं, उनको रिटायरमेंट से वापस लौटाने की बात की जा रही है, क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के लिए रोहित शर्मा कहते हैं दिनेश कार्तिक को कि तुमको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस खेलना है। RCB की टीम की तरफ से ग्लेन मैक्सवेल ने तो बिल्कुल कसम खा ली है कि उनको पूरे आईपीएल में 50 से ज्यादा रन बनाने नहीं है, उनको आना है, आने के बाद शून्य पर आउट हो जाना है, तीन गेंदें खेलनी है, एक रन बनाना है, चार गेंदें खेलनी है, एक रन बनाना है। RCB की टीम का हाल इतना बुरा हो चुका है कि RCB के फैंस अब पूरी तरह से फंस चुके हैं। वो समझ ये नहीं पा रहे हैं कि हमने इस टीम को बड़े-बड़े खिलाड़ियों की वजह से हम इस टीम के फैन बने थे या सिर्फ विराट कोहली को देखकर हम इस टीम के फैन बने थे, क्योंकि सिर्फ दो खिलाड़ी ऐसे हैं RCB की टीम में जो कि लगातार परफॉर्म कर रहे हैं, जिसमें पहला नाम विराट कोहली का है तो दूसरा नाम दिनेश कार्तिक का है। जी हां दोस्तों, दिनेश कार्तिक की अगर बल्लेबाजी को देख लिया जाए तो दिनेश कार्तिक की बल्लेबाजी काबिले तारीफ थी। तेईस गेंदों का सामना इस खिलाड़ी ने किया, तिरपन रनों का की पारी खेली, चार पांच चौके उन्होंने अपनी इस पारी में लगाए, चार छक्के लगाए और अड़तीस साल के दिनेश कार्तिक ने उन सभी युवा बल्लेबाजों और उन सभी अनुभवी बल्लेबाजों गेंदबाजों को यह बताया है कि खेल किस तरह से खेला जाता है।
हालाँकि फाफ डुप्लेसिस ने भी 60 से ज्यादा रनों की पारी खेली, लेकिन एक मैच में कंट्रीब्यूशन करने से कोई फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि विराट कोहली हर एक मैच में अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, लेकिन उसके बाद जीत के नाम पर आरसीबी के खेमे में सन्नाटा पड़ा हुआ है। मुंबई इंडियंस की टीम अपने फ्लो में वापस आ चुकी है और अब मुंबई इंडियंस की टीम को रोकना किसी भी टीम के लिए सबसे बड़ी चुनौती बनने वाला है, क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम अब पॉइंट्स टेबल में भी पा-, लगभग पांचवें स्थान पर पहुँच चुकी है, पांचवें या छठे स्थान पर पहुँच चुकी है। और मुंबई इंडियंस की टीम वो टीम है जो कि पाँच मैच लगातार हारने के बाद भी ट्रॉफी जीतने की क्षमता रखती है। मुंबई इंडियंस की तरफ से अगर देखा जाए किसी भी बल्लेबाज का स्ट्राइक रेट, अगर एक आध बल्लेबाज को अगर छोड़ दिया जाए तो किसी का स्ट्राइक रेट 200 से कम का नहीं था। ईशान किशन ने 200 से ज्यादा के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की। रोहित शर्मा को आप मान लो कि उन्होंने 150 के ऊपर स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की। सूर्य कुमार यादव ने आरसीबी के गेंदबाजों की धज्जियाँ उड़ाकर रख दी। 273 के स्ट्राइक रेट से उस बल्लेबाज ने बल्लेबाजी की, 17 गेंदों पर 50 उन्होंने लगाई। और अगर उनका ओवरऑल स्ट्राइक रेट देखा जाए तो 273 का स्ट्राइक रेट suryakumar Yadav का था। हालाँकि भले ही पहले मैच में वह जीरो पर आउट हो गए हैं, लेकिन suryakumar Yadav ने बताया है कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट का अगर इस दुनिया में सबसे बेहतरीन और सबसे गजब का कोई बल्लेबाज है तो वो suryakumar Yadav है। उसके अलावा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 360 अगर कोई बल्लेबाज है तो उनके अलावा कोई बल्लेबाज नहीं हो सकता। जी हाँ दोस्तों, अगर इस मैच में देखा जाए तो ऐसा लग रहा था जब आरसीबी की टीम ने एक सौ छियानवे रन बनाए कि आरसीबी की टीम कुछ तो टक्कर या फिर कुछ तो जीत के करीब कहीं ना कहीं एक बार मैच में वापस आएगी, लेकिन मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों ने, suryakumar Yadav ने, ईशान किशन ने, ऊपर से आज हार्दिक पांड्या ने भी जिस तरह की बल्लेबाजी की, 6 गेंदों पर इक्या-, 21 रन उन्होंने बनाए, 3 छक्के उनकी पारी में शामिल थे। पहली गेंद पर उन्होंने छक्का लगाया, आखिरी गेंद पर उन्होंने छक्का लगाया, धोनी के स्टाइल में उन्होंने मैच को खत्म किया। और हार्दिक पांड्या को जब पब्लिक वो बल्लेबाजी करने हार्दिक पांड्या आते हैं तो, अ, विराट कोहली होते हैं जो कि जब उनको पब्लिक बू कर रही होती है, फिर से उनकी बे-, बेइज्जती कर रही होती है, उनको जलील कर रही होती है, तो एक बार फिर से विराट कोहली ने खेल भावना को दिखाते हुए दर्शकों से कहा कि इनको बू करना बंद कीजिए, यह भी भारतीय टीम का एक खिलाड़ी है। अगर आप आरसीबी के फैन हैं तो आप आरसीबी के फैन हो सकते हैं, लेकिन RCB के आप फैन नहीं हो सकते, क्योंकि अब आरसीबी आरसीबी नहीं, आरसीबी RCB बन चुकी है और लगातार मैच हार रही है। और अब पॉइंट्स टेबल में अगर आरसीबी की स्थिति देख ली जाए तो 9वें स्थान पर है, बस एक स्थान की और कमी है, अब ये 10वें स्थान, स्थान पर आ जाएगी और 10वां स्थान पर प्राप्त होते ही 10वें स्थान पर अगर ये टीम आ जाती है तो इसके लिए ट्रॉफी जीतने जैसा हो जाएगा, क्योंकि आरसीबी की टीम खेल रही है आईपीएल 2024 सिर्फ और सिर्फ 10वें स्थान पर आने के लिए। अगर मुंबई इंडियंस की तरफ की गेंदबाजी से अग-, की अगर बात की जाए तो हार्दिक पांड्या की कप्तानी को बचाने वाले गेंदबाज jasprit bumrah ने गजब का कहर ढाया और पहले ऐसे गेंदबाज बन गए जिन्होंने आरसीबी की तरफ से, अ, आरसीबी के लिए गेंदबाजी करते हुए आरसीबी के 5 विकेट आईपीएल इतिहास में पहली बार लिए हों, क्योंकि इससे पहले आरसीबी के कोई भी ऐसा गेंदबाज नहीं आया था जिसने 5 विकेट आरसीबी की टीम के हासिल किए हों।
लेकिन जसप्रीत बुमराह ने RCB का ये घमंड भी तोड़ दिया है कि हम उन्होंने कहा है कि हम आपका ये सपना भी पूरा कर देते हैं, हम आपके 5 विकेट भी ले लेते हैं, ताकि आपके नाम ये एक बदनुमा दाग नहीं है तो आपको ये दाग भी आपके नाम कर देते हैं, ये शर्मनाक रिकॉर्ड भी आपके नाम कर देते हैं। क्योंकि पॉइंट्स टेबल में मुंबई इंडियंस की स्थिति सुधर चुकी है, RCB की टीम की स्थिति बेहद ख़राब हो चुकी है, दिल्ली कैपिटल्स की उससे भी ज़्यादा ख़राब है। और अब आगे आने वाले समय में देखना होगा कि RCB की टीम तो वैसे भी अब, अब अगर देखा जाए प्ले ऑफ से लगभग बाहर हो चुकी है और RCB की टीम का लौटना अब लगभग नामुमकिन हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर अगर हमें को देख रहे हो तो फेसबुक पर फॉलो कीजिएगा।